सम्माने छेतरवासियों कورोना संकर्ण अभी खत्म नहीं हुआ है और नहीं बहुत जल्दिस के खत्म होने का दावा किया जा सकता है ऐसे में हमें इसके साथ ही जीने की आदर डालने हो एक तरफ हमें कोरोना संकर्ण की चेन को तोड़ना है संकर्वन को फैलने से रोकना है दूसरी तरफ आर्थिक गतिविधियों को प्रारंब कर जन जीवन को पट्री पर लाना है अब जब कि लाउटाउन में छूट और रियायते भी मिलना शुरू हो गई है ऐसे में एक नागरिक के तोर पर हमारी जमेदारी और बढ़ जाती है सरकार की सकती के बजाए हम सब अपने आप में बदलाव लाएं ज़्यादा अच्छा होगा सभी सामाजिक, राजिनेतिक, RWA, NGO, क्रपया निम्न संकल के लिए प्रेरित करने का अभियान जारी रखें दोगजदूरी बहुत जरूरी मानि प्रधान मंत्री जी दौरा दिये गए इस मंत्र को भूलना नहीं है सोशल डिस्टेंसिंग ही कोरोना संकर्मन से बचाव का एक मात्र रास्ता है मास्क, घर से बाहर निकलते समय मास्क का प्रयोग जरूर करें N95 याने मास्क की दोड़ में ना दोड़ें कोई भी घर में बना हुआ साधान मास्क या 3-ply मास्क का इस्तेमाल करें अपने हाथों को बार बार साबून से दोना है अगर आप फील्ड वर्क में हैं तो आप एक सैनिटाइजर भी साथ रख सकते हैं चेहरा आईने में देखने के लिए हैं हाथ से ना चून कोरोना से बचाव के लिए आरोगी सेतुय एक सुरक्षा कवज की तरह है इसे जरूर डाउनलोड कर ले जैसा कि प्रधानमंद्री जी ने कहा कि जान भी और जहान भी और आत्र निर्भर भारत का निर्मान भी तो हमें अपना बचाव करते हुए अपने समाज का बताव करते हुए अपने कामधंदों पर लोटना है जिससे देश को आर्थिक मजबूती भी दी जा सके नमस्ते